हेलो और आप सभी का स्वागत है ऑन द अनस्टॉपेबल्स। मेरा नाम है Pratik Nayak और आज इतिहास की इस तारीख में मैं आपके लिए लेके आया हूँ 31 मार्च 1931। जी हाँ दोस्तों, 31 मार्च 1931 को क्या हुआ था इतिहास के इस दिन के अंदर बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको जानने को मिलती है और वो फैक्ट है sardar vallabhbhai patel कांग्रेस के पहली और आखिरी बार president बने थे। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस जो इतनी बड़ी संस्था के रूप में इंडियन नेशनल मूवमेंट के अंदर रोल प्ले करती है towards the indian independence and the transfer of power, उस कांग्रेस के दिग्गज नेता के रूप में वल्लभ भाई पटेल का जो स्थापना हुआ था, एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, इस एस्टेब्लिशमेंट के तहत पहली और आखिरी बार मैं कह रहा हूं, first and the last time Congress के president के रूप में वल्लभ भाई पटेल का यहाँ पे कंट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा। तो हम लोग ये देखने की कोशिश करेंगे कि वल्लभ भाई पटेल जब कांग्रेस के president बने तो कराची के अंदर क्या हुआ था। जी हाँ दोस्तों, ये सेशन कराची के अंदर होता है, कराची कांग्रेस इसको कहते हैं, जो 1931 का सेशन था। और इंटरेस्टिंगली आपको जानकारी होगी कि 1930 के अंदर इंडियन नेशनल मूवमेंट में जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हो रहा था और उसके कारण जिस प्रकार का बॉयकॉट आंदोलन हुआ, उसके परिणाम स्वरूप भारत के अंदर कोई भी कांग्रेस का सेशन नहीं होगा। UPSC prelims के अंदर अगर आप देखोगे तो हर साल ऑलमोस्ट क्वेश्चंस निकालती है with respect to the history of Congress, the presidents of Congress, Congress के सेशंस जो पूर्व काल में हो चुके हैं उसके ऊपर से आपको सवाल आता रहता है। तो यहाँ पे भी आने की शक्यता है। वल्लभ भाई पटेल आजाद भारत के अंदर जिस तरह से कंट्रीब्यूशन करते हैं, खास करके पोस्ट इंडिपेंडेंस में प्रिंसेस स्टेट्स के मर्जर को लेके, सिविल सर्विसेज के फॉर्मेशन को लेके, चाइना की थ्रेट को उस टाइम पे उन्होंने 1950 में देखा था, उसे बहुत सारे टॉपिक पूछे जा सकते हैं। खैर, हम लोग आज के क्लास के अंदर फोकस करने की कोशिश करेंगे कि कराची में क्या हुआ था। इनफैक्ट Karachi Congress में president बनने से पहले वल्लभ भाई पटेल 1929 में, 1929 के अंदर भी जब हम लोग लाहौर कांग्रेस को देखते हैं तो लाहौर में भी इनका नाम प्रपोज कर दिया गया था और प्रदेश कांग्रेस कमिटीज जो थी वो ये चाहती थी कि लाहौर में भी कांग्रेस के president के रूप में nehru की जगह वल्लभ भाई पटेल का नाम आना चाहिए। खैर, कुछ इतिहास के अंदर कुछ कुछ चीजें ऐसी होती है जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती, ना उस टाइम पे लीडर्स के कंट्रोल में थी। वल्लभ भाई पटेल लाहौर में नहीं बन पाते हैं। ये भी आपके लिए एक सवाल पूछा जा सकता है। You should be aware about how the questions can be asked. Okay, तो हम लोग देखने की कोशिश करेंगे कराची के अंदर क्या हिस्टोरिकल रिजोल्यूशंस पास हुए और ये हिस्टोरिकल रिजोल्यूशंस के अंतर्गत स्वराज की स्थापना कैसे की गई। यहाँ पे दूसरी कहानी नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम किस तरह से डिक्लेयर किया गया, और चौथी कहानी हम लोग इसके अंदर से ये भी देखेंगे कि कैसे इंडियन नेशनल मूवमेंट के अंदर fundamental rights का इवोल्यूशन हुआ। ये भी Karachi Congress का ही पार्ट था। पर before starting toward the Karachi Congress मैं आपको वेलकम करता हूं Unacademy के ऊपर। आप मुझे फॉलो करिए, मेरी प्रोफाइल को देखिए, आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग फ्री क्लासेस मिलेगी। इनफैक्ट आज मैंने एक सेशन एडजस्ट ऑलरेडी स्पेशल क्लास के रूप में, फ्री क्लास के रूप में किया हुआ है। उसका नाम है the role of peasants in the Indian national movement. किसानों का क्या आंदोलन था, वल्लभ भाई पटेल खुद किसान हुआ करते थे, इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप ये सेशन को अटेंड कर सकते हो। ये लिंक है मेरी प्रोफाइल की, आपको इसके अंदर सब कुछ मिल जाएगा। आप इसे स्कैन कर दीजिए and you are most welcome. ये फ्री क्लास है बाय द वे। ये फ्री क्लास अटेंड करने के लिए आपको ये कोड यूज करना है जिसका नाम है पी एन लाइव, और कुछ नहीं करना। आ, बाकी आप Unacademy के ऊपर हमारे पेड क्लासेस के लिए जुड़ सकते हो। आज लास्ट डे है शायद तक मंथ ऑफर का या मंथ एंडिंग के हिसाब से मैं कहूंगा होली ऑफर का एक्सटेंशन है। 50% ऑफ प्लस 6 आपको एक्सटेंशन मिल रहा है when you use this code PN Live, single stop platform for all your preparation, prelims, mains, optional, interview, GS, सब कुछ including your test series for prelims and the mains examination. तो जरूर से जुड़िए, ये कोड को यूज करना PN Live for maximum discount, ये कोड को यूज करना PN Live for everything that you see on Unacademy. आपको हर एक चीज के अंदर फायदा होगा। नई बैचेस इंग्लिश मीडियम की, हिंदी मीडियम की हमारी चल रही है जो बाइलिंगुअल होती है, जैसे मैं हिस्ट्री कराता हूँ। और आज हमारा टेस्ट भी है बाय द वे 31 मार्च को, जीएस और सी सेट दोनों का ऑल इंडिया टेस्ट है, आप जरूर से इसको भी अटेंड करिएगा। ऑप्शनल की नई बैचेस हमारी अगले महीने और जून से शुरू हो जाएगी, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। हिस्ट्री ऑप्शनल मैं करवाता हूँ कॉम्प्रिहेंसिवली, बाकी आपको हमारी तरफ से हर एक प्रकार की एश्योरेंस मिलेगी when you use this code PN Live and you are most welcome. खैर हम लोग आगे चलते हैं कि वल्लभ भाई पटेल जब कांग्रेस के president बने उसके पहले क्या हुआ था। तो याद रखना कि कराची में हिस्टोरिकल रिजोल्यूशंस पास हुए थे। ये हिस्टोरिकल रिजोल्यूशंस 31 मार्च 1931 के दिन पास हुए थे, इसके लिए इसको karachi resolution के रूप में पहचानते हैं। UPSC कांग्रेस के प्रेसिडेंट्स और उसके ऊपर से सवाल पूछ सकता है। I will try to make a mega video on the Congress presidential sessions in the coming months. आपको प्रीलिम्स के पहले रिवीजन के लिए थोड़ा फायदा हो जाएगा, उसके ऊपर अपन ट्राई करेंगे। खैर वल्लभ भाई पटेल की इंडियन नेशनल मूवमेंट में एंट्री कहां से हुई, थोड़ी बहुत वो देख लेते हैं Karachi Congress के president बनने से पहले। तो याद रखना वल्लभ भाई पटेल गुजरात सभा नाम की संस्था के साथ जुड़े हुए थे, जो वी विल सी कि भारत के अंदर और गुजरात में इंटेलेक्चुअल्स की बॉडी हुआ करती थी। जब गांधी 1915-16 में भारत में आए तब वी विल सी कि गुजरात सभा बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑर्गेनाइजेशन थी। इनफैक्ट गुजरात सभा नाम की जो संस्था थी उसके later on president Gandhi ji बनते हैं जब खेड़ा सत्याग्रह होता है। वल्लभ भाई पटेल खेड़ा सत्याग्रह भी करेंगे गांधी के साथ, इनफैक्ट वहां से ही वो बहुत ही एक्टिव हो जाता है। याद रखना अहमदाबाद के अंदर जो कांग्रेस का 1921 का सेशन हुआ था उसमें वल्लभ भाई पटेल चेयरमैन हुआ करते थे रिसेप्शन कमेटी, क्योंकि होम स्टेट था तो वो president नहीं बन सकते, आपको पता होगा, इसके लिए अहमदाबाद में 1921 में तो नहीं बन पाए। इसके सिवाय 1922 के अंदर नो चेंजर्स में थे। 1920 में जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ तो याद रखना कि तिलक स्वराज फंड नाम के एक फंड की स्थापना की गई थी गांधी के द्वारा। ये तिलक स्वराज फंड को किसी ने वी विल सी की चैनलाइज किया है और उसमें पैसा इकट्ठा करवाया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के समय पे, तो वो भी वल्लभ भाई पटेल ही हुआ करते थे। ये भी हमारे लिए फैक्ट हो जाना चाहिए। उसके सिवा वल्लभ भाई पटेल 1928 में बारडोली के अंदर नो टैक्स कैंपेन करते हैं, बारडोली सत्याग्रह आपको पता होगा, जहां से उनको टाइटल मिलता है sardar vallabhbhai patel का। ये भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। वल्लभ भाई पटेल के रिलेटेड हम लोग दो और सत्याग्रह देखेंगे, एक है नागपुर सत्याग्रह नागपुर का फ्लैग सत्याग्रह याद रखना सर, ठीक है। कौन लीडर हुआ करता था तो वल्लभ भाई हुआ करते थे। और दूसरा था बोरसद सत्याग्रह सर, ठीक है। ये 1922 से 24 के बीच में होने वाले सत्याग्रह है, याद रखेगा। In fact Vallabh bhai Patel was a leader of no changers. 1922 के अंदर अगर आपको पता होगा तो प्रो चेंजर्स और नो चेंजर्स के बीच में संघर्ष हुआ था। प्रो चेंजर्स में मोतीलाल nehru हुआ करते थे, हाकिम अजमल खान हुआ करते थे, सी आर दास हुआ करते थे, वल्लभ भाई नो चेंजर्स के अंदर हुआ करते थे। 1929 में जब लाहौर के अंदर गांधी जी और उस पीरियड में कांग्रेस के लीडर्स ने पूर्ण स्वराज के लिए नारा दिया था, तो पूर्ण स्वराज के लिए Patel was the first choice of the party cadre. Party cadre का मतलब है कि कांग्रेस के जितनी भी पीसीसी थी वो चाहती थी कि वल्लभ भाई पटेल कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में बन के आए, पर खैर गांधी और मोतीलाल nehru चाहते थे कि भाई हमें जवाहरलाल nehru को मौका देना चाहिए, इसके लिए वल्लभ भाई पटेल यहाँ पे कांग्रेस के president नहीं बनते हैं। 1930 में नमक सत्याग्रह यानी कि सॉल्ट सत्याग्रह सिविल डिसोबीडियंस में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ये भी हमारे लिए फैक्ट है। और इसी के बाद अगर आप देखें वल्लभ भाई पटेल जेल में भी गए, जेल में गए तो करीबन 6-8 महीने तक ही was arrested and he was put under the house arrest and other activities जो सरकार के द्वारा की गई थी। फिफ्थ मार्च 1931 को वल्लभ भाई फिर बाहर निकलेंगे जब gandhi irwin pact होती है। इसको दिल्ली पैक्ट कहते हैं। इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं मैं, आप देख लीजिएगा, इंटरेस्टिंग आपको इसके अंदर से चीजें मिलेगी। यही वल्लभ भाई पटेल 1931 के मार्च महीने में कांग्रेस के अध्यक्ष बनेंगे। 29 से लेके 28, 29, 30, 31 करीबन तकरीबन 3 से 4 दिन तक मार्च महीने में लास्ट वीक के अंदर we will come to know कि कराची में कांग्रेस का सेशन होगा। और इसी सेशन के अंदर कांग्रेस की वर्किंग कमेटी के जो सदस्य थे उन सबने कहा कि हमारा नेता वल्लभ भाई पटेल होना चाहिए। तो इस तरह से वल्लभ भाई पटेल कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं 1931 तक आते आते, ये चीज याद रखना। अब वल्लभ भाई पटेल की इंपॉर्टेंस क्या है, what is the significance, okay. तो हमेशा याद रखना कि ये जो 1931 का Karachi Congress का सेशन था, इसने चार पांच चीजें हमको दी है सर, ओके। पहली बार पूर्ण स्वराज को लेके रीइटरेशन हुआ, क्योंकि उन्नीस सौ उनतीस में हमने लाहौर में जब पूर्ण स्वराज का नारा दिया था, उसके बाद 1930 में हमने we will come to know कि आ, क्या कहते हैं कि सिविल डिसोबीडियंस किया। 1931 में जब gandhi irwin pact हुई तो ऐसा कहा गया कि कांग्रेस पूर्ण स्वराज का जो गोल है वो फिर से डाइवर्ट हो चुकी है या उससे भूल चुकी है, क्योंकि gandhi irwin pact की सबसे बड़ी क्रिटिसिज्म ही ये थी कि कांग्रेस ये जो पूर्ण स्वराज का जो स्लोगन देके चली थी वो स्लोगन को फुलफिल नहीं कर पाई है। 1931 में Karachi Congress में फिर इन्होंने रीइटरेट किया कि नहीं, हम पूर्ण स्वराज के लिए ही आंदोलन करेंगे सर, ठीक है। दूसरी कहानी, वल्लभ भाई पटेल के अध्यक्षता में ही जब कांग्रेस के अध्यक्ष बने तो उन्होंने डेफिनेशन दिया कि व्हाट इज स्वराज, स्वराज क्या होगा, भारत के लोगों के लिए भविष्य क्या होगा, स्वराज किसे कहते हैं। ये स्वराज को दो तरह से डिफाइन किया गया, भारतीय लोगों के लिए मूलभूत अधिकार, fundamental rights, और इसके साथ साथ economic planning, national economic programme की बात की जाती है, जिसके थ्रू भविष्य के भारत के निर्माण कराने की कोशिश की गई थी सर, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों प्रस्ताव आपको पता होने चाहिए। Fundamental rights Indian national movement में दो बार आया है, याद रखिएगा सर, ठीक है। पहली बार fundamental rights को लेके ऑफिशियली जो डिमांड या fundamental rights की लिस्ट को किसी ने पब्लिश किया था वो 1928 में मोतीलाल nehru nehru रिपोर्ट के अंदर बताते हैं। अगर आपको याद होगा कि साइमन के सामने एक nehru रिपोर्ट पब्लिश किया गया था, जब साइमन भारत में आया था, मोतीलाल nehru की अध्यक्षता में एक nehru कमेटी बनती है और उससे ही nehru रिपोर्ट बना था, तभी भी fundamental rights के लिस्ट को पब्लिश किया गया था, यहाँ पे भी आपको किया जाएगा। दूसरा, Karachi Congress के अंदर ही भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु की बहादुरी और शौर्यता को गांधी जी अपने प्रस्ताव के अंदर लेके आने की कोशिश करेंगे। आपको पता होगा कि जब कराची का कांग्रेस हुआ वो हुआ 31 मार्च को सर, ठीक है, यह फाइनल रिजोल्यूशन पास हुआ 31 मार्च 1931। उसके सात दिन पहले, if you are aware sir, ठीक है, on 23 March 1931 the Bhagat Singh, Sukhdev and Rajguru were hanged, okay ना, उनको मार्टियर्स के रूप में, उनको शहीद के रूप में कंसीडर किया गया और उनको अंग्रेजों ने फांसी दे दी थी। तो जब ये फांसी दी गई तो उसके सात दिन के बाद ये सेशन था और गांधी जब कराची के अंदर पहुँचे तो उनको काले झंडों के साथ स्वागत किया जाता है by the revolutionaries and the people of Karachi city कि भाई आप क्यों नहीं बचा पाए। खैर गांधी क्यों नहीं बचा पाए इसके ऊपर अलग डिबेट है, पर गांधी ने Karachi Congress में एक प्रस्ताव पास कराया था। आपको पूछा जा सकता है कि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को लेके जो गांधी जी का स्टैंड था या कांग्रेस का स्टैंड था वो किस कांग्रेस के अधिवेशन में, in which Congress session it was passed, it was passed in the Karachi Congress, okay. दूसरे Karachi Congress के अंदर fundamental rights की बात की गई है, fundamental rights, ओके। अब याद रखना कि वल्लभ भाई पटेल तो कांग्रेस के president थे, Vallabhbhai Patel was the president, पर कराची में जो fundamental rights का जो रिजोल्यूशन है और जो सोशियो इकोनॉमिक प्रोग्राम जिसे एनईपी के रूप में हम लोग पहचानते हैं, नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम, उसको लेके जो रिजोल्यूशन ड्राफ्ट किया था वो किसने किया था? वो किया था nehru ने सर, ठीक है ना, समझे। तो ये भी हमारे लिए फैक्ट हो जाती है with respect to Karachi Congress. क्यों मैं कह रहा हूं? क्योंकि it was Jawaharlal Nehru who declared that the Congress will have a socio-economic program and the fundamental rights, okay. But the president at that time was Vallabhbhai Patel. तो इन दोनों की डाइकोटॉमी है, आपको अलग से मैं कभी मेंस के दौरान एक वीडियो बना के दूँगा कि भाई nehru और पटेल के बीच में क्या वाद विवाद हुआ था, पर यह चीज हमको पता होनी चाहिए कि वल्लभ भाई पटेल अध्यक्ष तो थे, पर प्रस्ताव किसने लिख के दिया था? तो nehru जी ने लिख के दिया था। इसमें freedom of speech, freedom of expression, universal suffrage की बात की गई है, freedom of movement, freedom to acquire property बात की गई है, टाइटल्स की बात की गई है कि हम टाइटल्स नहीं देंगे, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे, इक्वालिटी बिफोर लॉ की बात करेंगे, कंपलसरी प्राइमरी एजुकेशन की बात करेंगे। तो ये वही fundamental rights है जो आज की तारीख में हमारे भारतीय संविधान में हमें मिले गए हैं सर, ठीक है, ये दिए गए हैं। वही बात कराची में 1931 में भी इटरेट की गई थी। इसके सिवाय लेबर की बात की गई है, लेबर को डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मिले, मिनिमम वेजेस मिले, उनकी स्टैंडर्ड ऑफ कंडीशन थोड़ी अच्छी हो जाए, उनको बंधुआ मजदूर के रूप में ना रखा जाए, फ्रीडम फ्रॉम सरडम, वुमेन वर्कर्स की राइट, उनकी मैटरनिटी राइट, चाइल्ड लेबर की राइट्स की बात की गई है और इंक्लूडिंग वर्कर्स के लिए ट्रेड यूनियन फॉर्म करने की भी बात की गई थी। आपको पूछा जा सकता है कि इनमें से किस कांग्रेस अधिवेशन के अंतर्गत ट्रेड यूनियन के राइट्स को बरकरार किया गया, लेबर राइट्स को सिक्योर किया गया, तो वो कराची में था सर, ठीक है। यही कराची के अंतर्गत ये भी कहा गया कि भाई हमें लैंड रेवेन्यू कम करनी है, किसानों के वेलफेयर की बात करनी है, टैक्सेशन और एक्सपेंडिचर को कम करना है, सिविल और मिलिट्री एक्सपेंडिचर को कम करना है, इंक्लूडिंग नमक के ऊपर यहाँ पे सॉल्ट ड्यूटी लेवी नहीं करेंगे। ये भी Karachi Congress के अधिवेशन में पास किया था कि अगर कांग्रेस की सरकार बनेगी भविष्य में, स्वराज ऐसा होगा। स्वराज कैसा होगा, मैंने बताया आपको कि पहली बार बात की गई थी कि स्वराज कैसा होगा सर, ठीक है। तो for the very first time ये पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज बोल रहा था, तो बोला गया कि पूर्ण स्वराज कैसा होगा। पूर्ण स्वराज वैसा होगा जहां खर्चा कम होगा, पूर्ण स्वराज वैसा होगा जहां टैक्सेस कम लिए जाएंगे, पूर्ण स्वराज वैसा होगा जहां आपके पास अधिकार होगा कि आप अपना यूनियन बनाइए, पूर्ण स्वराज या स्वराज वैसा होगा जहां बाल मजदूरी यानी कि चाइल्ड लेबर नहीं किया जाएगा, पूर्ण स्वराज और स्वराज वैसा होगा जहां लेबर की डिसेंट कंडीशन और वर्किंग स्टैंडर्ड्स होंगे, स्वराज और पूर्ण स्वराज वैसा होगा जहां freedom of conscience, freedom of religion होगा, स्वराज और पूर्ण स्वराज वैसा होगा जहां right to assembly, right to movement और राइट टू एक्वायर प्रॉपर्टी होगी। क्यों? क्योंकि ब्रिटिश काल में ये सब कुछ नहीं मिल रहा था। तो Karachi Congress के अंदर भविष्य के भारत की बात की गई है सर, ओके। हम कहते हैं ना कि डेफिनेशन ऑफ स्वराज, स्वराज को कैसे रीइटरेट किया गया, तो ऐसे रीइटरेट किया गया था, याद रखिएगा सर, ठीक है। तो वी विल फाइंड कि इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो भविष्य के फ्यूचर इंडिया के लिए बात की गई थी और ये फ्यूचर को कोई हाईलाइट कर रहा था तो वो वल्लभ भाई पटेल ही थे सर, ओके। यही Karachi Congress के अंदर एनईपी नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम की भी रचना की गई थी कि भविष्य में आर्थिक भारत कैसा होगा, जहां इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्शन की बात की गई है क्योंकि भारत की जो औद्योगिक थे उसको ब्रिटिश कंपटीशन के थ्रू खत्म कर दिया गया था। इसमें बोला गया है कि भविष्य के अंदर हम इंटॉक्सिकेशन यानी कि बाटली है ना, लिकर जो है उसके ऊपर प्रोहिबिशन लगाएंगे क्योंकि इससे स्टेट को रेवेन्यू आती है, कॉमन मैन की लाइफ खराब होती है। अल्टीमेटली इसको लेके अभी आपने देखा ही होगा दिल्ली में क्या चल रहा है सर, ठीक है। तो वी विल फाइंड कि स्टेट उस पीरियड में कह रहा था कि भाई हमें इसको लेके अलाउ नहीं करना चाहिए सर, ठीक है। इसके सिवाय सिवाय स्टेट कंट्रोल ऑफ इंडस्ट्रीज, अब देखिए ये दर्शा रहा है कि ये थोड़ा सोशलिस्ट मॉडल के ऊपर था। कहा गया है कि इंडस्ट्रीज, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, जितने भी माइंस एंड मिनरल्स हो गए उसके ऊपर स्टेट कंट्रोल होगा सर, ठीक है। Relief from agriculture indebtedness and the control of usury, जो किसान है, किसानों का जो शोषण हो रहा है उसको लेके बात की गई थी। And last but not the least, Karachi Congress में बड़ी इंटरेस्टिंग बात की गई कि हम भविष्य के भारत के नागरिकों के लिए मिलिट्री ट्रेनिंग भी देंगे, so that in the future if any needs arises we can we can train them out and eventually they can fight off with our enemies of the country. तो Karachi Congress में स्वराज की बहुत ही बहुत ही socio economic, political, military, freedom of speech and expression, freedom of religion, हर एक चीज की बात की गई थी। तो ये स्वराज की परिभाषा है जो कराची के अंदर हाईलाइट की गई थी 1931 में, और वल्लभ भाई पटेल कराची में कांग्रेस के अध्यक्ष बने। उसके बाद 1930-32 के बाद तो वो कभी अध्यक्ष नहीं बन पाए, but he continue to remain a very important and political figure in the Congress leadership.
इंक्लूडिंग जब 1937 में कांग्रेस की मिनिस्ट्रीज बनती है तब ये वल्लभ भाई थे जिनकी अध्यक्षता में कांग्रेस की एक पार्लियामेंट्री बोर्ड बनी थी। इसमें राजेंद्र प्रसाद भी हुआ करते थे और आजाद भी हुआ करते थे और भी लीडर्स थे, और ये वल्लभ भाई थे जो बेसिकली 1937 में कांग्रेस की मिनिस्ट्रीज को भी गाइड कर रहे थे। इनफैक्ट 1940 से 47 के बीच में जितने भी क्रिप्स मिशन आया, कैबिनेट मिशन आया, आप समझने की कोशिश करें, क्रिप्स मिशन तो नहीं था पर वेवल प्लान आप देखने की कोशिश करोगे, इन सब प्लान के अंदर जब भी इंपॉर्टेंट डिस्कशंस हो रहे थे तो Vallabhbhai Patel was the person who was party to the discussion and he made sure कि जितने भी जो एंटी इंडिया सेंटीमेंट सरकार के अंदर या मुस्लिम लीग पॉलिटिक्स में हो उसको भी काउंटर कर पाए सर। ओके, ये वल्लभ भाई पटेल ही थे जिनको 1946 के अंदर कांग्रेस की जो इंटरिम गवर्नमेंट थी या माउंटबेटन ने जो या वी विल सी की कैबिनेट मिशन ने इंटरिम गवर्नमेंट की प्लान की थी, ये इंटरिम गवर्नमेंट के अध्यक्ष के रूप में इनका नाम प्रपोज किया गया था। कांग्रेस की 12 में से 15 कमिटीज उस पीरियड में चाहती थी कि Vallabhbhai Patel should be the leader of the interim government. In short Vallabhbhai Patel should head the post independence independence government, है ना, क्योंकि यही इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर ट्रांसफर ऑफ पावर होने वाला था, तो भारत के प्रधानमंत्री के रूप में वल्लभ भाई पटेल का नाम आना चाहिए था। But out of we will see कि nehru जी का तो कहीं पे नाम नहीं था, पर gandhi ने कहा कि नहीं नहीं, let us make Nehru the leader, और इस बेसिस के रूप में वल्लभ भाई पटेल 1946-47 में भी उनका एक बार नंबर हो गया था। He was the Congress president, he was supposed to become the Congress president, and being the Congress president he was also supposed to become the head of the interim government, de facto the prime minister of India. खैर वो हो नहीं पाया। तो वल्लभ भाई पटेल को तीन दफा मौका मिला। तीन दफा मतलब यह है कि तीन दफा इनका नाम प्रपोज हुआ। एक 1929 में हुआ, नहीं बन पाए। 1931 में वो बन पाए, पर वो रिजोल्यूशन जो था वो nehru के समय पे था। 1946-47 में जब इंटरिम गवर्नमेंट की हेड करने की बात हुई तो इसमें से खाली एक ही बार Vallabhbhai Patel we will come to know कि वल्लभ भाई के रूप में निकल के आए। खैर पर वल्लभ भाई Karachi Congress को तो हेड करते हैं, इसके सिवा आजाद भारत के अंदर भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन देंगे। आज आजाद भारत के कंट्रीब्यूशन के ऊपर ज्यादा नहीं जा रहा हूं, आज खाली Karachi Congress तक ही रखेंगे। ये याद रखेगा, इसमें से कोई भी चीजें आपको पूछी जा सकती है कि Karachi Congress में क्या हुआ था, कौन सा प्रपोजल आया था, नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम क्या था, वुमेन राइट्स के बारे में कहां कहां बात की गई थी। और फिर Karachi Congress gandhi irwin pact को भी एंडोर्स करता है और Karachi Congress में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु की शहादत को भी हाईलाइट किया गया था। आज इतना ही रखते हैं, Karachi Congress के बारे में इतना रखेंगे। कांग्रेस का एक मेगा वीडियो लेके आने की कोशिश करूंगा। कमेंट सेशन के अंदर मेरे को यस करके बताओ कि yes sir we want a mega session on the Congress leadership, कि एक दो दो घंटे के वीडियो में जितने भी कांग्रेस के सेशन हुए, कौन कब अध्यक्ष बना, उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे और खत्म करने की कोशिश करेंगे सर। ठीक है, इसकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। Please do like share and subscribe. और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो कमेंट्स करिए, मैं जरूर से इसके आंसर करने की कोशिश करूंगा। और Unacademy के ऊपर आप पढ़ना चाहते हो तो पांच बजे मेरा स्पेशल क्लास है पीजेंट्स के ऊपर, आप जरूर से अटेंड करिए। इसके सिवाय अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो आज लास्ट डे है, ये कोड यूज करना पी एन लाइव, आपको फ्लैट 50% ऑफ मिल जाएगा। Do like share and subscribe. Thank you very much. Keep studying, let's crack it. जय हिंद।